सो, मेरे पास कुछ ऐसे फिशेस है जो कि शायद ही इस Aquarium hobby में किसी के पास होगी। One of the most rarest, one of the most unique fish.
Water की क्लैरिटी का अंदाजा यही लगा सको। ओ ओ ये क्या है? ये देखो लाइन से अंडे दिए हैं भाई स्नेल्स ने।
तो ये रहे वो मिस्टीरियस बच्चे, एकदम छुपे हुए। दिखाता हूँ मैं थोड़ा सा इलाका। किन के नाजायज बच्चे हैं? हाँ जल्दी बताओ किन के नाजायज बच्चे हैं ये। इन्हें मैं एक्लिमेट करके इसमें रखता हूँ फॉर द टाइमिंग। जब नाजायज बच्चों की बात कर ही रहे तो इसमें भी मेरे को कुछ बच्चे दिख रहा है रिसेंटली। इतना जल्दी कैसे बच्चे हो सकते हैं भाई? मतलब ढंग से एक हफ्ता नहीं हुआ होगा इनको एक साथ रखे हुए। मतलब वो पहले प्रेग्नेंट बच्चे की माँ है।
कोने पे ध्यान से देखोगे एक बच्चा उड़ तुड़ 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 घूमता हुआ दिख जाएगा आपको।
हाइग्रोफिला पॉलिस्पर्मा भी काफी ऊपर तक आ चुका है, तो इसे रीप्लांट करने का टाइम आ चुका है। मतलब इसको मैं काटूंगा फिर से प्लांट कर दूंगा। ऐसे तो ये दिखाई नहीं दे रहे थे, अभी देखो कितने तीन तीन छः सात आठ के आसपास ये बच्चे इतने सारे। इन द प्रोसेस मैंने काफी सारे प्लांट्स उखाड़ दिए, कुछ काटे हैं मैंने। यहाँ पे कबूम्बा का बात कर रहा हूँ, वो कोना में था, सारे बच्चे कोना में छुप रहे थे, तो मैंने उसको निकालते समय कबूम्बा उखाड़ दिया। अरे टब ले, उठाओ, चल पानी निकाल,
कैसे कैसे
अंदर डाल, पाइप ले, पाइप के अंदर, हाँ हाँ डाल डाल, बस पकड़ के रख, मछली अंदर नहीं खिंचाना चाहिए, बालू भी नहीं।
इसके अंदर
आ गया पानी, देखो सिंपल है सिंपल, देखो पानी आ रही।
मछली टान लेता है वो।
ना ना कहानी मत कर। न्यूट्रिएंट सारे सक हो रहे हैं मनी प्लांट के हेल्प से।
वो प्लेटिनम का फीमेल है का रे?
प्लेटिनम का कोई फीमेल नहीं है उसमें।
वही तो लाल पोस्ट था।
ऊपर देख, ऊपर में जो मेल है उसी सब का फीमेल है। अब कंपेयर कर ले कौन सा कौन सा है। सिंपल, ये ऑरेंज का फीमेल है, ऑरेंज वाला उधर। रुक जा रे, रुक जा, रुक जा,
एक आता।
पानी छक छक करके नहीं गिरेगा। अगर आप इस टैंक को देखोगे तो इसमें सबस्ट्रेट सिस्टम मैंने काफ़ी अच्छा दिया था और लाइट भी काफ़ी बढ़िया है इस टैंक में। तो इसका मतलब हम इसमें हेयर ग्रास ग्रो कराने की कोशिश कर सकते हैं। इसमें सी ओ टू सिस्टम नहीं है, बट स्टिल अगर हेयर ग्रास सर्वाइव कर जाता है इस टैंक में, मतलब एक और हमारे पास एक टैंक रहेगा जिसमें से हम हेयर ग्रास बाद में यूज कर सकते हैं बढ़ा के। तो यहाँ पे जो वेलिस्नेरिया और ड्वार्फ सेगिटेरिया है, जो रनर्स है, उसी टाइप का हेयर ग्रास भी प्लांट है, तो होपफुली उसको भी अच्छा से इसमें ग्रो करना चाहिए। तो मैं इसमें फिर रॉक्स के गैप्स वगैरह में मैं प्लेस करके देखता हूँ थोड़ा थोड़ा। तो मैंने ये वाला एरिया स्पेसिफिकली थोड़ा सा खाली कर दिया है। अगर ये इस टैंक में फैल जाता है ना भाई, तो समझ लो मैं कारपेट कर सकता हूँ हेयर ग्रास का इधर पे अपने टैंक्स में विदाउट सी ओ टू।
देखो देखो आम का सीजन आ चुका, बहुत सारे आम आ चुके, हाथ में मेरे आम, खा ले आम खा ले ले।
मेरा बड़का बड़का सा भी है।
अभी फ़िलहाल आ चुके हैं वहाँ पे जहाँ पे मेरे को बहुत सारा ड्रिप फूड कलेक्ट करना है। काफ़ी दिनों बाद आ रहा है ऐसी कुछ चीज़ें करने में। चलो देखते हैं कहाँ मेरे को मिलता है ड्राइड ड्राइड लकड़ियाँ। हाँ। वुड पेकर वुड पेकर क्या? इतना बड़ा मछली नाली में कौन कोई फेंक के गया है कि पता नहीं कहाँ से आया बट है। जीवन में कुछ तो प्रोग्रेस मिलते हुए देखो, हमें लकड़ियाँ मिल रही है और वो भी कौन से पेड़ के? इंडियन आमंड लीफ के। लौंडा लग चुका है काम पे। भाई, जियो जियो, जीवन में ही काम बचा है ना रे।
बहुत बड़ा है।
<laughs> तोड़ दे, जहाँ से टूट पाए तोड़ दे। तोड़ तोड़। <laughs> अजीब सा खंडहर सा दुनिया में एक बहुत बड़ा सा पेड़ गिरा हुआ पर ज़िंदा हुआ है। स्टील हम सोच रहे हैं कि इधर से कुछ ड्रिफ्टवुड निकाल सके तो हो सके तो शायद निकल सके ऐसा कुछ। पानी कीचड़ कीचड़ एकदम फ़ोटो।
भैया फ़ोटो उठा दे भैया।
ये ऊपर देख मस्त ड्रिफ्टवुड रूट्स।
इसीलिए तो बोल रहे हैं फ़ोटो उठा दे।
जा भाग यहाँ से।
ए भैया उठा दे भाई।
का विचार है तुम्हारा, का विचार है? इसके अंदर जंगल मंगल कर सकता तुम। ना चलबे ना, एटा चलबे ना, पीपल चलबे ना। आराम से जा। अरे थोड़ा और आगे।
ए भाई कहाँ भाई बता। ये तो इतना उठाई
आई तो ऊपर ऊपर। हाँ भाई जो पकड़ा तू। अंदर
है किसी दम गाड़ में अंदर जाने का।
चल।
जाने का दम है। चलो जाके देखते हैं। कुछ खतरनाक सा आवाज़ आ रहा।
मत जा भाई बहुत है।
इधर नहीं रहने का, निकलने का हम लोग को। देख सकते हो सारे रूम में कचड़ा फचड़ा भरा पड़ा है। Still a very scary place. साया ब्लाउज फेंका हुआ है पता नहीं किसका। भागो निकलो यहाँ से, नहीं रहने का इस सब इलाके में। लकड़ी लेके अब घर जाना है, यहाँ पे रहे और बाकी वाले सबको लेके चलते हैं। उसके बाद इसका जो भी कहानी करना करेंगे। ले लो, उठा लो, चलो। तो ये रही वो सारी लकड़ियाँ, मैंने इसको बेड पे रखा है। हाँ देख लो। अब यहाँ पे इसको मेरे को साइज में लाना पड़ेगा बिकॉज इतना बड़ा बड़ा तो मेरा टैंक ही नहीं है, तो कहाँ ही लगाऊंगा। ये मैं नाप के लेके आया हूँ। इतना ज़्यादा डेप्थ, मतलब यहाँ तक का डेप्थ का है मेरा टैंक। अब उसके हिसाब से मेरे को लकड़ियाँ काटनी पड़ेगी, तोड़नी पड़ेगी, जिनको छीलने का ज़रूरत पड़ेगी उन्हें छीलेंगे हम। अभी मेरे को एक्चुअली इस वाले टैंक को जो मेरे पीछे देख रहे हो, इसको फिर से सेटअप करना है। मेरे को ये डिज़ाइन बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा। मैं इसमें से पहले इन सारी फिशेस को निकालूंगा जो एल्बाइनो फुल रेड की फीमेल्स है सारी, और कुछ इसमें मेल है उनको मैं निकाल के बगल वाले टैंक में शिफ्ट कर दूंगा। यही अभी फिलहाल प्लान है। इस टैंक को उसके बाद खाली करेंगे और इसको डेकोरेट करेंगे फिर से as a black water tank, और उसके साथ हम कुछ अलग फिशेस डालने वाले हैं, मतलब गप्पीस के अलावा। ये रहा टब, ये रहा पाइप, ये रहा टंकी, टंकी में डालेंगे पाइप ऐसे पुचुक करके। थाला पकड़, चल उधर उको ना में जा। हाँ पहले तो निकालना पड़ेगा ये सब चीज़ को। हम करते हैं लाइट को पीछे और इतना सारा हॉर्नवर्थ को निकालना पड़ेगा हाथ में। पकड़ो,
आधा सा हम ले लेंगे ना।
डालो थाला में।
जब थाला में
अब मछलियों को पकड़ने का टाइम आ चुका है। एक दो स्टेम प्लांट्स है, उन्हें मैं कट ऑफ कर दूंगा और, और तो कुछ करना नहीं है। एक एक करके सबको पकड़ते हैं मछलियों को। कितना को पकड़ा निकालो तो देखी जरा, कोना में लाओ, काहे कि इसमें से बहुत सारा मेल होती छुपा था, देखा था कैसे जाके।
कंदो करता है।
इन सब पानी को मैं सेव करके रखूंगा बिकॉज मेरे को इनमें से कुछ को इस्तेमाल करना है, कुछ परसेंटेज को, बिकॉज इतना पानी भरने में हमारा बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट हो जाएगा। तो सेव करते हैं कुछ पानी को। मेरे पास बड़े बड़े टब्स हैं तो उसमें जाने वाले हैं और ये इवेंचुअली हमारे वाटर साइकिल को ज़्यादा फास्ट करने में काम आएगा। और क्या,
रोक दिए ओकर बाद।
तो ये है गुआवा लीव्स, बहुत सारे मैंने ले लिया, देख रहे हो, मतलब मेरे को इस्तेमाल करना है इसको इतना ज़्यादा बिकॉज वो टैंक काफ़ी बड़ा है। और यहाँ पे है इंडियन आमंड लीफ, इन सबको मुझे बॉईल करना है अच्छे से ताकि ये सिंक हो जाए।
सारे जा चुके हैं कढ़ाई में बॉईल होने के लिए, कुछ देर इन्हें बॉईल करेंगे, टेनेंस रिलीज होगा।
तो इसमें का पानी हो चुका है नीचे। अब सारे प्लांट्स को मेरे को निकालना है। मैं सोच रहा हूँ कि इस वाले टैंक में मैं शिफ्ट कर दूँ जो भी प्लांट्स है अभी फिलहाल। तो प्लांट निकाल लेते हैं एक एक करके। सो टैंक हो चुका है ऑलमोस्ट खाली, मतलब इसमें थोड़ा सा रेत है, मैं वहाँ पे सबस्ट्रेट ही डालने वाला हूँ तो उसको उतना ज़्यादा क्लीन करने की मेरे को ज़रूरत है नहीं। ग्लास को मैंने क्लीन कर दिया है। अब बचा है काम इसमें मेरे को सबस्ट्रेट, हाँ ये रहा सबस्ट्रेट, इसमें मेरे को थोड़ा सा मिक्स करना है नया सबस्ट्रेट। ये रहा पुराना वाला सबस्ट्रेट हलवा, इसमें मैं मिक्स करने वाला हूँ। ये रहा ताज़ा ताज़ा गंगा की मट्टी, तो इसी में से मैं थोड़ा सा निकाल के, हाँ मेरे को एक हाथ से खुल नहीं रहा, इन दोनों को करने वाला हूँ मैं मिक्स, ताज़ा ताज़ा और पुराने वाले सबस्ट्रेट हलवे को, तो थोड़ा सा न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाएगा। उसके बाद मैं डाल दूंगा टैंक में। ये थोड़ा सीमेंट टाइप का लग रहा है बट मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया इसमें। और मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे ये जो बॉर्डर लाइन है उसके अंदर मैं फिल कर दूँ वो ज़्यादा बेटर होगा, अगर वैसे कुछ न्यूट्रिएंट्स वाली सीन होंगे तो। एक्चुअली ये ग्लास है थोड़ा पुराना, इसी की वजह से इसमें काफ़ी सारे स्क्रैचेस है, जिसकी वजह से इसका ढंग से क्लीनिंग नहीं हो पा रहा कांच का, बट मेरे से जितना हो पाया मैं कर चुका हूँ। यहाँ पे मैंने बेस लेयर सेट कर दिया है बालू वालू डाल के। अब बचा है इसमें ड्रिफ्टवुड और थोड़े से स्टोन्स, एक दो तीन, चार, पता नहीं, देखते हैं यार कितना होगा इसमें। तो ये रही वो सारी लकड़ियाँ, और मेरा यहाँ पे थोड़ा सा पर्सपेक्टिव सुनने और समझने की कोशिश करो। मैं इन सारी लकड़ियों को ऐसे प्लेस करने वाला हूँ कि ऐसा ये फॉलन फॉलन रिवर टाइप कुछ आए और ये सारी लकड़ियाँ एज अ रूट दिखे कुछ प्लांट के, मतलब दो जगह में दो प्लांट को ऐसे समझ लो गिराने वाला, वो ऐसे आपको समझ नहीं आएगा, मेरे को डेकोरेट करना पड़ेगा थोड़ा सा। अब आपको थोड़ा थोड़ा कुछ समझ में आ रहा होगा कि एक्चुअली मैं यहाँ पे क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं यहाँ पे एक सेक्शन रूट वाला, एक सेक्शन यहाँ पे रूट वाला, दो प्लांट, दो ट्री, एक्चुअली मैं वैसा कुछ स्केप बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। और हाँ, मैं इनको ऐसे ही नहीं रखने वाला हूँ, मैं इन्हें जस्ट ऐसे देखने के लिए रखा है कि ये कैसे दिखते हैं। एक पेड़ जड़ का काम खत्म। ये काफी एक अजीब सा लग रहा है, ऐसे लग रहा है आग लगा दूँ अब हवन कुंड जलेगा वैसा कुछ। वहां पर मैंने रबर बैंड और धागे से उसको बांध दिया है, यही कुछ स्ट्रक्चर ऐसा लग रहा है। अब इसी साइड पे मेरे को उसका ऑल्टरनेट छुटका भाई बनाना है। Alright, this is the next day. चीज़ें हो चुकी है सेट। मैंने इन ड्रिफ्टवुड को यहाँ पे जॉइंट पे भी और नीचे में जहाँ जहाँ पे रॉक्स है वहाँ पे मैंने अटैच कर दिया है फेविक्विक और थोड़े से कॉटन के हेल्प के साथ। यहाँ पे दोनों सेट हो चुके हैं। वैसे तो देखने में लग नहीं रहा कि ये उठेगा, बिकॉज यहाँ पे अगर मैं टैप टैप टेस्ट करूँ तो ये अच्छा खासा चिपका हुआ लग रहा मेरे को। यहाँ पे भी वही सीन है। पीछे में एक स्पंज फिल्टर देख सकते हो, यही टैंक का था ये पुराना वाला, तो उसको मैंने डाल दिया है। तो इस एंगल से वो स्पंज फिल्टर ज्यादा कुछ नहीं दिख रहा, तो आई डोंट थिंक सो वो लुक को कुछ खराब करेगा ज्यादा, थोड़ा सा दिख रहा है, नहीं तो बैक, ब्लैक बैकग्राउंड में वो मिक्स हो जा रहा है, ब्लेंड हो जा रहा है वैसे कुछ। अब इसमें मैं थोड़ा सा स्प्रिंकल करूंगा गुआवा लीफ और आलमंड लीफ करके फेंकूंगा मैं जहां तहां, उसके बाद वाटर फिल करेंगे। ये रहा गुआवा लीफ और आलमंड लीफ, इसमें अच्छे से बॉयल हो चुका है और ये आई थिंक सो सिंक हो जाएगा। तो बस इसे हमें लेना है ऐसे और काइंड ऑफ लाइक वैसे ही कुछ करना है। देख पीछे में मैंने फेंक दिया, हाँ चलेगा ऐसे लुक, बट क्लस्टर ना बने। मैं जहाँ तहाँ फेंक देता हूँ, देखता हूँ जहाँ जहाँ बेटर लगे, ऐसे कौन बेटर लगाता है, लेकिन स्टिल हाँ ये लुक तो दे रहा है, बहुत बढ़िया बात है। मैं तो ये पानी ठंडा हो चुका है बिकॉज इसको बॉईल किए हुए काफ़ी ज़्यादा टाइम हो चुका है। स्वाहा। सारे गुआवा लीफ, ऑलमोस्ट सारे गुआवा लीफ जा चुके हैं टैंक के अंदर में। अब बचे हैं इंडियन आमंड लीफ, ये देख सकते हो, इनको भी हम चक इन करेंगे। जाओ, ये सब भी ऐसे ही मैं फेंक दूंगा इसके अंदर। अब यहाँ पे मेरे को कुछ और भी टाइप के लीव्स लेके आने हैं जिनको मेरे को डालना है, जैसे बनाना हो गया या फिर पाम ट्री या कोकोनट ट्री का मिलेगा तो वो भी मैं इसमें डालूंगा, अगर वो अवेलेबल होता है तभी मैं डालूंगा, वरना तो यही जाएंगे। अगर आप सोच रहे हो कि ये पानी का मैं क्या करूंगा तो ये भी इसके अंदर जाएगा, लेकिन अभी नहीं, जब ये टैंक में पानी भर दूंगा उसके बाद ही।
अभी फ़िलहाल मैं आया हूँ गंगा केदार बिकॉज़ मैंने यहाँ पे एक बहुत ही मस्त सा पौधा देखा है जो कि इसी के साइड में कहीं ना कहीं उगता रहता है।
ये वाला पौधा इमर्स और सबमर्स दोनों ही उगता है, तो मेरे को इसको टैंक में उगा के देखना है ये कैसा उगता है। तो मैं इसको थोड़ा सा ले जाऊंगा, देख रहे हो लंबा हो रखा है, तोड़ लेते हैं इसमें से थोड़ा सा।
मैं सोच रहा हूँ इनमें से भी मैं थोड़े से ले जाऊँ।
देखते हैं कुछ बढ़िया सा मिल जाता है मेरे को पीसेस, तो उसमें से मैं तोड़ लेता हूँ।
पानी बढ़ रहा दोस्तों, पौधे ले लिए बहुत सारे।
ऑकवर्ड के मूवी ले याद आता बार बार।
चल ले भाई चल ले। वंगार्डियम लवियोसा चढ़ जा झाड़ू पे बैठ गया। ये फोन में शायद ले जाऊं, बढ़िया सा लग रहा, बड़ा भी है, तोड़ लेते निकाल लेते इसे भी।
निकाले कहाँ से?
मम्मी देखो मुझे भी फाड़ रहा है।
आह, काफी इंटरेस्टिंग, काफी बड़ा। चलो ऐसा शैलो टैंक भी ये काफी सही लग रहा है, थोड़ा सा मटीला पानी हो चुका है बट हाँ देखने में ये काफी सही लग रहा है। मैं इसको इतना पे भी रख सकता था बट नहीं करूंगा ऐसा। वो जो ब्लैक वाला मार्किंग दिख रहा है वहां तक मैं इसे फिल करने वाला हूँ। देखते हैं इसका ड्रिफ्टवुड उठता है या फिर नहीं उठता है। ना उठे तो ज्यादा बेटर है। तो पानी यहाँ पे थोड़ा सा मटीला है अभी, क्लियर होने में इसे टाइम लगेगा। तब तक हम इसमें जावा फर्न अटैच कर लेते हैं। जावा फर्न नहीं, एक्चुअली फर्न है हमारे पास एक बढ़िया सा फर्न, उसे हम अटैच कर लेते हैं। मेरे पास थोड़ा सा बनाना लीफ बॉईल करके है तो वो भी मैं डाल देता हूँ। तो यहाँ पे चीज़ें सेटल होनी धीरे धीरे स्टार्ट हो चुकी है। मेरे को इन पे प्लांट्स लगाए हुए थोड़े टाइम हो चुके हैं, अराउंड लाइक चार घंटा के आसपास। अब वो पौधे उठने स्टार्ट हो चुके हैं। इसके अलावा मैं इसमें सोच रहा हूँ कि मैं मनी प्लांट भी थोड़ा सा ग्रो कराऊं। एंड बाय द वे ये देखो क्या मस्त लुक लग रहा है। थोड़ा सा क्लाउडी है वाटर जो कि क्लियर हो जाएगा। मैंने वहां पे स्पंज फिल्टर रखा है जो कि ऑलमोस्ट छुप चुका है। यहाँ से देखोगे तो समझ नहीं आएगा कि एक्चुअली उसके अंदर कोई स्पंज फिल्टर है। इस एंगल से देखोगे तो थोड़ा समझ में आएगा। बॉयल बनाना लीव्स आ चुके हैं दोस्तों। बनाना लीफ को हम पीछे फेंक देंगे। गोटा सा पीस है एक बड़ा सा, तो समझ लो यही सीन है। चलो अंदर, मैं सोच रहा हूँ इसको मिडिल सेक्शन में यहाँ पे छोड़ दूं और वो आराम से जाकर सेटल होगा। That's something called wow wow actually अब लग रहा है ना ये कुछ एडिशनल ब्लैक वाटर टाइप कुछ सीन। पे मैंने उसको थोड़ा सा साइड कर दिया है। अब मेरे पास है काफी सारे टेन वन टेनिन्स वाटर जिनको मैं डाल के इसको ललिया दूंगा। पानी के अंदर टेनिन्स डालना हम धीरे धीरे स्टार्ट करते हैं। पानी को ये लाल लाल कर देगा फुल। ये पानी तो पूरा काला सा हो रखा है, रिफ्लेक्शन दिख रहा भाई, मतलब ये पुराना वाला पानी है। देखो ये है ब्लैक वाटर टेस्ट। यहाँ हाथ डालो, हाथ नहीं दिख रहा है, इतना डार्क वाटर चाहिए। और ये गुआवा लीफ और आलमंड लीफ वाला पानी है जिसको मैंने सेव करके रखा है। ये है भाई असली माल।
डार्क वाटर इज़ रेडी, मतलब मिक्स होगा वो अच्छे से और थोड़ा सा साइकिल भी होगा, फाइन होगा, मतलब ब्लैक तो दिखेगा बट ये गंदगी जो दिख रही है वो नहीं दिखेगा। अभी देख सकते हो काफी ज्यादा डार्कनेस रहता है तो लाइट की इंटेंसिटी नीचे तक नहीं पहुंच पाती है।
सो, मेरे पास कुछ ऐसे फिशेस है जो कि शायद ही इस Aquarium hobby में किसी के पास होगी। One of the most rarest, one of the most unique fish, but at the same time काफी कॉमनली पाई जाने वाली ये Fish है जिसे मैंने एक ऐसी जगह से लाया है जिसकी हिस्ट्री जानने के लिए, मतलब एक्चुअल हिस्ट्री नहीं, जहां से मैं लेके आया हूँ वो चीज जानने के लिए हमें पास्ट में जाना पड़ेगा। सो, आज से लगभग छह महीने पहले मैं गया था ये जगह पे जहां से मेरे को ये यूनिक फिशेस मिली।
मारपीट हो चुका है उधर कुत्तों का, लेकिन यहाँ पे आप लोग अगर देखोगे ध्यान से तो यहाँ पे छोटा छोटा मछली लोग हैं, देखो ध्यान से, सोच रहा हूँ इन्हें पकड़ के ले जाऊँ मैं।
सो, मैंने ट्राई किया और एक हाथ में मैंने ऐसे ही पकड़ लिया, देख सकते हो कितनी छोटी सी है। एक एक्सपेरिमेंट करे, मैं सोच रहा हूँ इन फिशेस को ले जाऊँ और छोटे से कोई एरिया या टब में मैं रखूं और देखूं कि ये बड़ी होके कैसी दिखती हैं। क्या बोलते हो, जाला लेके आए? सो, आज प्लान हो चुका है कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग कहूंगा मैं, देख लिया मैंने, अब अभी किया ना।
ना ना होइल बा कुछ प्लान, कुछ प्लान ना होइल बा, ना ना है कोई
पैसा मिली।
हाँ तो हट जा, बना दे मेरे को इत्मीनान से, नहीं तो हम कर देगा।
हम्म चल
हाँ तो प्लान हो चुका है दोस्तों,
प्लान कुछ नहीं हुआ है, प्लान हुआ है।
का मतलब हम छोड़ दें।
हाँ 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 आएगा आएगा।
हाँ ठीक बा, ठीक बा, तो अपना टाइम आएगा आएगा आएगा। तो चलते हैं, जाला लाते हैं दोस्तों घर से।
दिखावा खाली।
हाँ ये रहा जाला, वो रही मछलियाँ, देखो ध्यान से, छोटी छोटी हैं। ट्राई करेंगे पकड़ने का, क्योंकि थोड़ा सा पानी लेवल अप हो चुका है, देख सकते हो जैसा कि पानी का लेवल थोड़ा सा ऊपर उठ चुका है, तो सारी मछलियाँ भाग चुकी हैं। एक दो एक दो एक दो दिख रही हैं, तो पकड़ते हैं। और यहाँ पे आप लोग देखो, एक दो तीन पानी भरते हैं इसमें ताकि ये ज़िंदा रहें। इसी में है कुछ प्लास्टिक दिखाओ, क्या मतलब है, पानी भरो। तो दोस्तों कुछ मछलियाँ हम लोग पकड़ चुके हैं, इस प्लास्टिक वा में है, दिखाई दे रहा तो बोलो अंधा आदमी, हाँ कुछ भी। देखिए दोस्तों यहाँ पे छोटा छोटा बेबीज, और इन्हें ग्रूम करके देखेंगे एक्चुअली ये कौन सी बड़ी सी मछली होती है, मतलब जो भी साइज इनका थोड़ा सा तो बढ़ेगा ही।
इसको हम ग्रूम कर दे रहा ही देखते हैं।
तो चाचा लोग उधर मछली कांटा से पकड़ते रहेगी या हम लोग मछली का बच्चा पकड़ के इसे बड़ा करके फिर खा लेंगे ना, एक्चुअली इसका कोई प्लान नहीं है।
हम भाई अपना अरवाना को खिलाएंगे।
ऑलराइट, सो मैंने कुछ देर के लिए इन्हें एक्लिमेशन प्रोसेस में यहाँ पे रखा है और इनमें जो मोली Fish है वो सारे को मैं निकाल लूंगा। और बाहर में गाना बज रहा है, हो सकता है मेरे को कॉपीराइट लग जाए। धीरे धीरे सारा पानी इसमें आ रहा है और ये फिशेस इन वाली फिशेस से भी काफ़ी ज़्यादा छोटी हैं। मतलब मैं इनको जब लेके आया और ये जब बर्थ हुई थी उस साइज़ की है अभी फ़िलहाल तो, जो गप्पीस की साइज़ है, तो वही देखते हैं कितना टाइम लगता है इन्हें बढ़ने में और देखेंगे कुछ दिनों बाद इनका क्या हालत रहता है।
Many months later.
और अभी फिलहाल वो फिशेस इस टैंक के अंदर में है, पीछे में जाके छुपते हैं, उनको मेरे को पकड़ना पड़ेगा। काफी ये इंटरेस्टिंग रहेगा इस टैंक में देखने के लिए। इनकी बॉडी ऑलमोस्ट ट्रांसपेरेंसी जैसी है, मतलब ट्रांसपेरेंट है, जो कि आर पर हम देख सकते हैं, इनकी हड्डियां वड्डियां भी गिन सकते हैं, लेकिन स्टिल देखने में इनका शेप बहुत ही ज्यादा यूनिक है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात तो ये हमें फ्री ऑफ कॉस्ट बस थोड़ी सी मेहनत से मिली है। तो इस टैंक को सेटअप किए हुए दो दिन हो चुके हैं दोस्तों, पानी ऑलमोस्ट क्लियर होने वाला है, मतलब हो ही चुका है, इससे ज्यादा क्लियर और क्या ही होगा इस Black Water tank में। फिल्टर काफी अच्छे से काम कर रहा है। इस ड्रिफ्टवुड पे देख सकते हो सादा सादा एकदम क्लाउडी सा हो चुका है, जिसको काफी सारे स्नेल्स खा रहे हैं। तो यहाँ पे ये जो लंबे लंबे लीव्स निकले हैं, मैं सोच रहा हूँ इनको कट ऑफ कर दूं नए एनवायरनमेंट के हिसाब से। जो नए लीव्स ग्रो होंगे वो इस लाइट की इंटेंसिटी पे ग्रो होंगे, तो वो इसके सूटेबल एनवायरनमेंट में रहेंगे। और मैं सोच रहा हूँ इसमें कुछ मैं मनी प्लांट जो कि नीचे में हमारे यहाँ पे हैं, उनमें से कुछ लेके मैं इसमें डाल देता हूँ। तो फॉन्स की कटिंग मैंने कर दी है।
इतने मनी प्लांट से अपना काम हो जाएगा। इसे मेरे को बस जेंटली अटैच कर देना है यहाँ पे, जहाँ से ये रूट निकाले मस्त अपने। इस पे भी हमें सेम करना है, जस्ट जेंटली इसको फंसा देना वहां पे। और ये कितना ज्यादा मस्त ब्राइट लग रहा है भाई ये मनी प्लांट मस्त।
ओके, ये भी काम कंप्लीट हो गया। यहाँ पे मनी प्लांट्स मैंने दोनों अटैच कर दिए हैं जगह पे, फॉन्स भी बढ़ेगा। और अब ये टैंक सेटल हो चुका है, इसे साइकिल होने देंगे हम। रात के नौ बज रहे हैं और फाइनली Black Water tank के लिए हमारे फिशेस आ चुकी हैं, जो कि है angel fish.
सबसे पहले मैं इन सारे फिशेस को निकाल के एक्लिमेट करके डालता हूँ टैंक में, उसके बाद हम एंजल्स को लेके आएंगे। ड्रिप एक्लिमेशन प्रोसेस हो चुका है इनका खत्म। अब आ चुके हैं इनको हम रिलीज करने इस टैंक में, आराम आराम से पीछे करते थोड़े से लाइट को, और इनको एक्लिमेट होने के लिए और थोड़ा सा रिलीज करते हैं ऐसे। अब समय आ चुका है उन फिशेस को रिलीज करने का जिनका ये नेचुरल होम होने वाला है। मतलब नेचुरल होम इनका ऐसा ही कुछ दिखता है, इसीलिए मैं इनको नेचुरल होम बोल रहा हूँ, मतलब उसका एक रेप्लिका है। और मेरे पास एक और एंजल है जो कि इन्हीं के जैसा है और इनके साइज में ही होगा, I think so इनसे थोड़ा सा बड़ा होगा, तो उसको भी मैं सोच रहा हूँ लेके आके इसमें इंट्रोड्यूस कर दूं। इस मॉन्स्टर की बात कर रहा हूँ मैं, हाँ इसी को मैं ले जाने वाला हूँ इस वाले टैंक में है अभी फिलहाल, तो इसको भी लेके चलते हैं।
अब समय आ चुका है उसे रिलीज करने का जो कि काफी देर से लोनली रिपेयरर, मतलब लोनली लोनली अकेला अकेला अपने बिरादरी में घूम रहा था। जाओ अपने भाई बंधुओं के साथ भेंट करके आओ।
कैसा लगा ये black Water tank आप लोगों को बता देना है कमेंट सेक्शन में। जी हाँ, काफी सारे अलग भी प्रोजेक्ट बचे हैं और ये black Water tank में angel Fish काफी सही लग रही है। मैं तो काफी देर तक इनको देखने वाला हूँ। फिलहाल तो मैं मिलता हूँ in the next episode. Bye bye.